इस गड़ में 112 लाग मिल्टिक्टर धान की खरीदी हो गई है, कैसे देखते हैं रिकार्ड धान की देखिए तो हमारे सरकार के समय की तैयारी थी, हाब लोग सभी तैयारियां कर चुके थे, सनीच्छा कर चुके थे, किसानों का पंजियन, कितने धान खरीदी होंगे, क्या-क्या उसमें जरुरत पड़ेगी, धान खरीदी केंदर से ले करके और उसके परिवहान और रस्टम मिलिंग तैक की सम्फ हम लोगों ने तैयारी कर दी थी, कि सरकार को कुछ करना नहीं पड़ा, और आज यह जान करके बहुत खुशी होई कि, हमारा जो रिकार्ड था उससे भी, एक सो आठ लाक में टिक्टन का जो रिकार्ड था उसको, खुशी होई किसान जगत के लिए, किसानों के लिए बहुत साकारात्मा को और उनके लिए एक प्रेणादाई है, खास करके एगरिकेलचर सेक्टर को पर्मोट करने के लिए कि अगर किसानों के पाकिट में पैसा जा रहा है, लेकिन वहीं पर मान्ये मुख्यमंत्र जी से सरकार से पुरा आगरा है, कि आप लोगों ने जो किसानों को प्रतिकुंटल 31 रूप्या देने की बात कही थी, उसको आप ना दे करके अपने बातों से मुखर रहे हैं, किसानों को उम्मीद थी कि जिस प्रकार से इनुने कहा था कि एक मुख थम देंगे, और आधा अधूरा में हैं उनको संतुष करना पड़ रहा है, सरकार को चाहिए कि अपना वादा पूरा करें, हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं, अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं, तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, धन्यवाद!